Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज हम डील करने वाले हैं छत्तीसगढ़ की वे सभी समसामयिकी या फिर राजकीय स्तर पर होने वाली वे सभी समसामयिकी जो हमारे जुलाई के चौथे महीने में हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी, यानी कि जुलाई के तीसरे हफ्ते में होने वाली वे सभी समसामयिकी घटनाएं जिनको हम जुलाई के चौथे महीने चौथे हफ्ते में पढ़ने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। जो हमारा फॉर्मेट है वो वही रहेगा। सबसे पहला हम देखेंगे हमारे छत्तीसगढ़ में या फिर हमारे राजकीय स्तर पर महत्वपूर्ण रहने वाली घटनाएं, है ना, जो कब है, जुलाई वीक फोर के नाम से जरूर है ये, लेकिन ये आपका है कब का, जुलाई वीक थ्री में हुई वे सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी, उनको हम डील करेंगे यहाँ पर, है ना। तो सबसे पहला हमारे लिए क्या है, all India inter institution badminton championship. दूसरा हमारे पास में है खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स। तीसरा है relaunch of my F M 94.3 और चौथा है amendment in Chhattisgarh agricultural cattle act 2004। ये सभी वे महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो हमारे छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फिर हम देखेंगे खबरों में इस हफ्ते कौन-कौन से लोग बने रहे हैं और ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है। इसमें हमारे पास में अरुण देव गौतम आ जाएंगे, लेफ्टिनेंट जनरल अशोक जिंदल आ जाएंगे और मिर्जा मसूद आ जाएंगे। ये सभी वो लोग हैं जो किसी न किसी कारण से न्यूज में बने रहे हैं। इसके बाद में हमारे पास में कोई स्थान है क्या, तो ये है गौरैया धाम, है ना। ये गौरैया धाम जो है ये हमारे न्यूज में बना रहा है जुलाई के तीसरे हफ्ते में। फिर हम देखेंगे कोई महत्वपूर्ण रिपोर्ट्स, डेज, अवार्ड्स या फिर ऑनर्स हमारे पास में है, तो बिल्कुल स्पार्क अवार्ड्स हैं ये डे, यानी कि दीन दयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन के स्पार्क अवार्ड्स दिए गए हैं 2023-24 के, जिसमें छत्तीसगढ़ को 5 राष्ट्रीय पुरस्कारों से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का हमारा ये सेशन, क्योंकि हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशंस आज देखने को मिलने वाली है। उसी प्रकार गोल्डन रेनबो अवार्ड से भी छत्तीसगढ़ के SECL को क्या किया गया है, साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड को क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है गोल्डन रेनबो अवार्ड से, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फिर हमारे राज्य से Sixty seventh national school games में पार्टिसिपेट करने वाली जो हमारी राजकीय कबड्डी टीम थी उसके बारे में हमें थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखना है। कॉमनवेल्थ का जो फेंसिंग चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज कराया गया था वर्तमान में, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देखना है, क्योंकि इसमें इसकी जो टीम थी उस टीम में पांच सदस्यीय जो आपका टीम थी उसमें दो हमारे छत्तीसगढ़ से रही हैं। इसके बाद में sub junior national para athletics championship हाल ही में ऑर्गेनाइज कराई गई है, उसके बारे में भी हम देखेंगे। फिर हम देखेंगे कुछ विविध तथ्य, है ना, और ये विविध तथ्य कौन से होंगे हमारे पास में, युवा पर्यटन क्लब या फिर यूथ टूरिज्म क्लब्स बनाए जाने का एक घोषणा किया गया है छत्तीसगढ़ में। दूसरा है मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम और तीसरा है आकार। ये वो सभी चीज हैं जो आपके विविध तथ्यों में हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास में है वो है all India inter institution badminton championship, है ना। ये जो आपका Indian badminton champion, Indian badminton association द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया जाता है क्या, इंटर इंस्टीट्यूशन अंतर संस्थान बैडमिंटन चैंपियनशिप छत्तीसगढ़ में यह पहली बार ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। कब से कब तक? 17 जुलाई से लेकर के 22 जुलाई 2024 तक इसका ऑर्गेनाइजेशन कराया गया। कहाँ कराया गया? ये आई स्पोर्ट्स अरीना जो कि मोआ रायपुर में है। तो छत्तीसगढ़ में पहली बार इंडियन बैडमिंटन एसोसिएशन के द्वारा all India inter institution badminton championship को क्या कराया गया, ऑर्गेनाइज कराया गया, है ना। और ये कब, ये देखिए बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया है, है ना। अब इसमें क्या खास बात है, इसमें छह मेजर इंस्टीट्यूशंस जो हैं, जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, है ना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसके बाद में employers state insurance corporation ESIC, इस प्रकार के टोटल कितने छह इंस्टीट्यूशंस ने क्या किया, इसमें भाग लिया, पार्टिसिपेट किया। छह इंस्टीट्यूशन के 80 प्लेयर्स ने इसमें क्या किया, पार्टिसिपेट किया। इसके बाद में जो विनिंग प्लेयर्स होते हैं इस टूर्नामेंट में, ये जो इंटर इंस्टीट्यूशंस का क्या होता है आपका कंपटीशन होता है बैडमिंटन का, उसमें जो जीतने वाले प्लेयर्स रहते हैं उनको डायरेक्टली सीनियर नेशनल चैंपियनशिप जो होती है, है ना, सीनियर नेशनल चैंपियनशिप या कि सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप में उन्हें क्या कर लिया जाता है, डायरेक्टली चयनित मान लिया जाता है। और जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया रही है वो ओवरऑल चैंपियन बन करके इस आपके कंपटीशन में आई है और इसने state employers state insurance corporation यानी ईएसआईसी को हरा करके सभी टीम वाले जो टीम इवेंट्स जो होते हैं उन सभी में क्या कर लिया है, जीत हासिल कर ली है। किसने? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, है ना। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ में पहली बार इंडियन बैडमिंटन एसोसिएशन द्वारा all India inter institution badminton championship, Akhil Bharatiya अंतर संस्थान बैडमिंटन चैंपियनशिप आयोजित कराई गई थी। इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन था। अगला हम देखते हैं खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स, यानी कि जो आपका छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स हुआ करता था, भूपेश सरकार की एक क्या थी, भूपेश बघेल सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना थी क्या, छत्तीसगढ़ ओलंपिक्स। उसे अब क्या कर दिया गया है, भाजपा की सरकार आने के बाद में इसे शट डाउन कर दिया गया है, यानी कि अब आप लोगों को छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स देखने नहीं मिलेगा। और उसके स्थान पे छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने क्या किया है, खेलो इंडिया गेम्स के तर्ज पर खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स का क्या किया जाएगा, आयोजन कराया जाएगा, है ना। और साथ में ये आपका जो खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स है ये आपके छत्तीसगढ़ स्पोर्ट्स प्रमोशन प्रोग्राम के माध्यम से कराया जाएगा, यानी कि छत्तीसगढ़ क्रीड़ा प्रोत्साहन, छत्तीसगढ़ क्रीड़ा प्रोत्साहन कार्यक्रम या फिर छत्तीसगढ़ खेल प्रोत्साहन कार्यक्रम लाया जाएगा, जिसके तहत जो आपके पारंपरिक खेल हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स में क्या हुआ करता था, आपके पारंपरिक खेलों का एक क्या हुआ करता था, ऑर्गेनाइज किया जाता था। उसी प्रकार जो छत्तीसगढ़ के अब पारंपरिक खेल होंगे उन्हें डिस्ट्रिक्ट लेवल पर चयनित किया जाएगा। मतलब हर डिस्ट्रिक्ट का एक क्या होगा, ट्रेडिशनल, एक या एक से अधिक ट्रेडिशनल गेम्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा। क्या किया जाएगा, आइडेंटिफाई, और उस ट्रेडिशनल गेम्स या फिर उन ट्रेडिशनल गेम्स के प्रोत्साहन के लिए, प्रमोशन के लिए क्या बनाया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर पे मेनली क्या किया जाएगा, फोकस किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पे फोकस रहेगा। तो अगर हम बात करें किसकी, छत्तीसगढ़ क्रीड़ा प्रोत्साहन कार्यक्रम की, तो ये छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कार्यक्रम लाया जा रहा है, जिसमें जो जिला स्तर के पारंपरिक खेल होंगे उनको चयनित करके उनके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के साथ में प्लेयर्स को प्रोत्साहन देने के लिए क्या आयोजित कराया जाएगा।
खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स। और ये कैसे हो रहा है? वर्तमान का जो छत्तीसगढ़ ओलंपिक्स है उसे शट डाउन करके ये क्या किया जाएगा, किस तर्ज पर? खेलो इंडिया गेम्स की तर्ज पर या फिर खेलो इंडिया यूथ गेम की तर्ज पर खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स यहाँ पर आयोजित कराए जाएंगे, है ना। ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और ऐसा क्यों किया जा रहा है? The move is done because of differences in traditional sports plays, played in different divisions of Chhattisgarh, mainly Bastar and Surguja. यानी कि बस्तर और सरगुजा में जो पारंपरिक खेल हैं, ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स हैं, उनमें काफी ज्यादा अंतर है। लेकिन जो छत्तीसगढ़ ओलंपिक्स हुआ करता था उसमें एक सेट ऑफ गेम्स थे, उन्हीं गेम्स में ही क्या होता था, आप लोगों का प्रोत्साहन होता था, या फिर हम बोले उस पूरे ओलंपिक्स को चार अलग-अलग स्तर पर एक सेट ऑफ गेम्स में क्या किया जाता था, ऑर्गेनाइज कराया जाता था। लेकिन अब क्या होगा, उस ओला छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स को बंद करके हर जिले के जो पारंपरिक खेल होंगे उन्हें प्रोत्साहन करने के लिए उनका इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण किया जाएगा। साथ ही उनके जो, अ, खिलाड़ी होंगे उनके प्रोत्साहन के लिए क्या होगा, खेलो छत्तीसगढ़ गेम्स का आयोजन कराया जाएगा। क्यों ऐसा किया गया है? क्योंकि अलग-अलग जो संभाग हैं, मुख्यतः हमारे बस्तर और सरगुजा में हमारे बहुत अलग-अलग पारंपरिक खेल हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं रीलॉन्च ऑफ माई एफएम 94.3, यानी कि 94.3 माई एफएम को 17 वर्षों के बाद पुनः लॉन्च किया गया है ताकि इसे एक नया आधुनिक अंदाज दिया जा सके, है ना, to give a new modern style to it. Chhattisgarh first floating studio was built at Marine Drive, Raipur. From this studio, Deputy Chief Minister Arun Sao inaugurated the 94.3 FM through video conferencing. ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि 94.3 एफएम जो है, माई एफएम जिसे हम बोलते हैं, उसका रीलॉन्च हो रहा है। कहाँ से रीलॉन्च हुआ है? मरीन ड्राइव से। और किसने किया है ये रीलॉन्च? हमारे जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं अरुण साव जी, उन्होंने किया है इसका, अ, लॉन्च। और यहाँ पर छत्तीसगढ़ का पहला फ्लोटिंग स्टूडियो बनाया गया था, कहाँ पर? मरीन ड्राइव में। बस इतना ही इसमें जानना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट थोड़ा सा हमारे लिए ये हो जाएगा, amendment in Chhattisgarh agricultural cattle preservation act 2004, यानी कि छत्तीसगढ़ कृषि पशु परीक्षण अधिनियम 2004 में संशोधन किया गया था, किया गया है, है ना। ये क्या है? राज्य में पशुओं की तस्करी और हत्या की बढ़ती घटनाओं के कारण नियमों को और सख्त बनाया गया है। अब मवेशियों की हत्या, मवेशियों का मांस रखने या फिर मवेशियों की अवैध तस्करी करने पर सात साल की कैद या पांच हजार रुपए का जुर्माना या दोनों हो सकता है। यानी कि जो वर्तमान छत्तीसगढ़ में पशु जो होते हैं, स्पेशली कौन से पशु, कृषि वाले पशु यानी कि कैटल जो होते हैं, एग्रीकल्चरल कैटल, है ना, गाय, भैंस, बछड़े, बछिया और जो आपके जितने भी दुधारू पशु हैं, बकरी, भेड़, बकरी, ये सभी, है ना, इन सभी का जो आपका उनके अगेंस्ट उनके अगेंस्ट जो क्रूरता होती है, वे सभी का निपटारा हम किससे करते हैं? छत्तीसगढ़ कृषि पशु परीक्षण अधिनियम, जो कब लागू किया गया था? 2004 में। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि Chhattisgarh agricultural cattle prevention act या फिर preservation act was initially launched by Chhattisgarh government in which year? तो आपको पता होना चाहिए कि ये 2004 में इसे लागू किया गया था। हाल ही में जो incidences of trafficking and killing बढ़े हैं, उनके कारण इसे और स्ट्रिक्ट बनाने के लिए इसमें चौथी बार संशोधन किया जा रहा है। ये जो अधिनियम है 2004 में पारित कराने के बाद इसमें 2011 में दो बार और 2014 में एक बार और फिर फाइनली 10 साल बाद 2024 में फिर से क्या किया गया है, संशोधन किया गया है, है ना। तो कुल मिलाकर के चार बार ये जो आपका अधिनियम है कृषि पशु परीक्षण अधिनियम 2004, इसमें चार बार कुल मिलाकर के क्या किए गए हैं, संशोधन किया गया है, ठीक है। और इसके कारण थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो गया है कौन सा हमारा जो मवेशियों की हत्या, मवेशियों का मांस रखना या फिर मवेशियों की अवैध तस्करी करना जो है, इस पर हमारा सरकार स्ट्रिक्ट रवैया अपना रही है। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन यही पूछा जा सकता है, क्योंकि ये हाल ही में 2024 में क्या हुआ है, संशोधित हुआ है, इसलिए आप लोगों से पूछा जा सकता है कि ये लागू कब किया गया था या फिर इसे कब छत्तीसगढ़ की विधायिका द्वारा पारित करा करके एक अधिनियम बनाया गया था। आगे देखते हैं, कुछ हमारे पास में ऐसे व्यक्ति हैं जो जुलाई के तीसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण बने रहे हैं। सबसे पहले हैं Arun Dev Gautam, very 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 important. Arun Dev Gautam जो हैं ये एक आईपीएस ऑफिसर हैं उन्नीस सौ बयानबे बैच के, और ये हमारे छत्तीसगढ़ के पुलिस के नए महानिदेशक बनने वाले हैं, यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बनने वाले हैं, ये डीजीपी बनने वाले हैं कहाँ के, छत्तीसगढ़ पुलिस के। और जो वर्तमान आपके डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं छत्तीसगढ़ के, वो हैं अशोक जुनेजा। और अशोक जुनेजा जी जो हैं ये इलेवेंथ नंबर के आपके क्या हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं। यानी कि जो अरुण देव गौतम होंगे वो कौन से नंबर के आपके डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होंगे? ये ट्वेल्थ नंबर के आपके director general of police of Chhattisgarh बनने वाले हैं, यानी कि पुलिस महानिदेशक के रूप में अपना कार्य ग्रहण करने वाले हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अगले हैं आपके लेफ्टिनेंट जनरल अशोक जिंदल, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। इस साल आपके किसी ना किसी एग्जाम में इनसे आपको सवाल देखने को जरूर मिलेगा। ये है लेफ्टिनेंट जनरल अशोक जिंदल, जो कि रिटायर्ड हैं, है ना। वर्तमान में ये executive director of A I I M S Raipur, यानी कि एम्स रायपुर जो है, All India Institute of Medical Science Raipur के क्या है ये? ये है आपके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, यानी कि कार्यकारी निदेशक के रूप में काम कर रहे हैं। किसके? All India Institute of Medical Science जो रायपुर में है। He has been conferred with Param Vishisht Seva Medal, Param Vishisht Seva Medal by President Draupadi Murmu on 18th of July at Rashtrapati Bhavan. यानी कि हाल ही में इन्हें क्या दिया गया है? परम विशिष्ट सेवा पदक दिया गया है हमारे भारत की महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। कहां पर दिया गया है? राष्ट्रपति भवन में दिया गया है। क्या है ये? The prestigious award recognises his distinguished service and exceptional achievements in the armed forces. यानी कि यह प्रतिष्ठित जो पुरस्कार है सशस्त्र बलों में उनकी, यानी कि किनकी, लेफ्टिनेंट जनरल अशोक जिंदल की विशिष्ट सेवा और असाधारण उपलब्धियों को मान्यता देता है या फिर उनका सम्मान करता है। लेफ्टिनेंट जनरल जिंदल जो हैं, जिन्होंने लगभग चार दशकों तक भारतीय सेना के सेवा दी, देश के सबसे सम्मानित सैन्य डॉक्टरों में से एक हैं। He is one of the country's most decorated military officers as the commandant of army officer, है ना, आर्मी हॉस्पिटल, यानी कि नवंबर 2021 से दिल्ली में army hospital research and referral के कमांडेंट के रूप में उन्होंने लीवर, हृदय और बाल चिकित्सा हृदय वॉल्व प्रत्यारोपण का कार्यक्रम को सफलतापूर्वक फिर से शुरू किया था। यानी कि अगर यहाँ पे समझ नहीं आया तो as the commandant of Army Hospital Research and Referral in Delhi from November 2021, he successfully restarted liver, heart and pediatric heart valve transplantation. मतलब लीवर का ट्रांसप्लांट करना, हार्ट का ट्रांसप्लांट करना और बच्चों के दिल के वॉल्व का ट्रांसप्लांट करने को इन्होंने फिर से शुरुआत किया है। कहां पर? आपके आर्मी हॉस्पिटल जो कहां पर है? दिल्ली में है। जब ये वहां के क्या हुआ करते थे? कमांडेंट हुआ करते थे। और इसीलिए ही इन्हें परम विशिष्ट क्या दिया गया है? परम विशिष्ट सेवा मेडिकल से मेडल से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कौन? लेफ्टिनेंट जनरल अशोक जिंदल। तीसरे हमारे पास जो महत्वपूर्ण है वो है मिर्जा मसूद। और मिर्जा मसूद जो है ये छत्तीसगढ़ के एक बहुत ही प्रख्यात रंगमंच कलाकार हैं या फिर रंगकर्मी हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं? थिएटर आर्टिस्ट ऑफ छत्तीसगढ़। ये चक्रधर सम्मान के भी क्या है, चक्रधर सम्मान से सम्मानित किए गए थे। साथ में छत्तीसगढ़ की चिन्हारी अवार्ड से या फिर चिन्हारी सम्मान से भी इन्हें क्या किया गया था? नवाजा गया था। हाल ही में 80 वर्ष की उम्र में या फिर मेरे ख्याल से 82 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। किनका? मिर्जा मसूद का। और ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने अपनी आवाज दी थी 1988 के सियोल ओलंपिक्स में। आकाशवाणी की तरफ से इन्होंने क्या किया था? कमेंट्री की थी। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। 1988 के सियोल ओलंपिक्स, जो समर के ओलंपिक्स हुए थे सियोल में, उसमें इन्होंने आकाशवाणी की तरफ से अपनी आवाज देकर के कमेंट्री की थी भारत के लिए। ये वो व्यक्ति हैं कौन? मिर्जा मसूद। और इनका हाल ही में क्या हो गया है? निधन हो गया है। छत्तीसगढ़ में चक्रधर सम्मान के साथ साथ चिन्हारी सम्मान से भी इन्हें क्या किया गया था? नवाजा गया था। ठीक है, अगला हम पहुंचते हैं हमारे अगले सेक्शन में, जिसे हम बोल रहे हैं क्या? प्लेसेस इन न्यूज। तो कोई हमारे ऐसे चर्चित स्थान है जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, तो बिल्कुल इस हफ्ते हमारे लिए जो चर्चित स्थान है वो है आपका गौरैया धाम। स्पैरो, गौरैया का अगर हम लिटरल मीनिंग बोलें तो ये स्पैरो है। Located at Chauraiya village of Balod district, यानी कि बालोद जिले के चौरैया ग्राम में स्थित ये गौरैया धाम है। और वर्तमान में क्यों न्यूज में है? क्योंकि पुरातात्विक खुदाइयों के दौरान 132 पत्थर की मूर्तियां यहां से आ, निकाली गई हैं, अनअर्थ की गई हैं। ये मूर्तियां भोरमदेव मंदिर से मिली मूर्तियों के काफी मिलती जुलती है, यानी कि भोरमदेव जो आपका कबीर धाम में स्थित है, वहां के पुरातात्विक उत्खनन के द्वारा, आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन के द्वारा जो मूर्तियां हमें प्राप्त हुई थी उनसे काफी ज्यादा एक रूपता रखती है ये मूर्तियां जो गौरैया धाम में आप लोगों को देखने को मिलती है। ये जो गौरैया धाम है यह एक शिव मंदिर है, है ना, शिव का धाम है।
इसका नाम गौरैया इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ के आसपास के जो पेड़ हैं वहां पे बहुत ज्यादा संख्या में हमें क्या देखने मिलती है, स्पैरो, गौरैया चिड़िया। और ये जो गौरैया चिड़िया होती है ये कंटिन्यूअसली इनकी जो चर्पिंग होती है, चहचहाहट जो होती है, उससे शिव शिव की आवाज आती है, शिव शिव। तो यहाँ पर गौरैया चिड़ियाओं के चहचहाहट से शिव शिव की आवाजें आने के कारण इस धाम का नाम क्या पड़ गया है, गौरैया धाम नाम पड़ गया है। कहाँ स्थित है? बालोद में है। क्यों हाल ही में इंपॉर्टेंट रही है? क्योंकि यहाँ क्या हुए हैं, पुरातात्विक उत्खनन किए जा रहे हैं, जहां से 132 स्टोन स्टैचूज मिली हैं। 132 क्या मिली हैं? पत्थर की मूर्तियां मिली हैं, जो भोरम देव के मंदिर के प्राप्त हुई जो आपकी मूर्तियां हैं उससे काफी रिजेम्बलेंस रखती हैं। जो मूर्तियां हैं वो चंद्रमा, तारे, सूर्य चक्र आदि के आकार के हैं, जो प्रारंभिक जांच के हिसाब से फणी नागवंश जो राजा थे या फिर राजवंश था उनसे संबंधित दिख रहा है। यह एक शैव मंदिर है और हर साल हिंदू महीने में माघ पूर्णिमा पर, यहाँ पर हर साल माघ पूर्णिमा में एक मेले का ऑर्गेनाइज किया जाता है। अ, मेला क्या किया जाता है, आयोजित कराया जाता है, जिसमें न केवल छत्तीसगढ़ के बल्कि महाराष्ट्र के भी बहुत ज्यादा लोग क्या करते हैं, इसमें पार्टिसिपेट करते हैं या फिर आ करके यहाँ पर इस मेले का लुत्फ उठाते हैं, है ना। अगला देखते हैं, हमारे पास में कुछ महत्वपूर्ण रिपोर्ट्स हैं, दिवस हैं, पुरस्कार हैं या फिर सम्मान है क्या, है ना। तो बिल्कुल बहुत ही ज्यादा important, very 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 important, और ये 100% इस साल आप लोगों के एग्जाम में आएगा ही आएगा, किसी ना किसी आपके वन डे एग्जाम्स में आप लोगों से टकराएगा ही, या फिर अगले साल हो सकता है Mains में आप लोगों को ये क्वेश्चन देखने को मिले, क्योंकि ये है आपका छत्तीसगढ़ का प्रदर्शन किसमें, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, जो आपका शहरी नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन जो होता है, शहरी आपका जीविकोपार्जन जो कार्यक्रम है, एक सेकंड इसको क्या बोलते हैं देख लेते हैं, नेशनल लाइवलीहुड National urban livelihood mission, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, है ना। ये है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना का राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत छत्तीसगढ़ का प्रदर्शन के कारण छत्तीसगढ़ को पांच राष्ट्रीय अवार्ड से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। कब सम्मानित किया गया है? 18 जुलाई 2024 में। और कहां पर? यह है India Habitat Centre New Delhi में। किसके द्वारा सम्मानित किया गया है? ये किया गया है आपके जो आपके जो urban affairs minister of housing and urban affairs Manohar Lal Khattar, है ना, और साथ में आपके राज्य मंत्री minister state minister of housing and urban affairs Tokhan Sahu, यानी कि आवास और शहरी मामलों के मंत्री मनोहर लाल खट्टर और इसी मंत्रालय के राज्य मंत्री तोखन साहू, इन दोनों के द्वारा इसे प्रदान किया गया है। कौन कौन से अवार्ड्स हैं ये हम देख लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा ओवरऑल छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ को पूरे इंडिया में थर्ड रैंक मिला है, यानी कि जो छत्तीसगढ़ का स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी है, राज्य नगरीय विकास प्राधिकरण, जिसे हम सूडा के नाम से जानते हैं, इसे क्या दिया गया है? थर्ड रैंक दिया गया है ओवरऑल इंडिया में। और इसके साथ ही हमारे कुछ नगरीय निकाय हैं, जैसे कि बिलासपुर, रायगढ़, भाटापारा और चांपा, चार हमारे नगरीय निकाय हैं जिनको क्या दिया गया है, सम्मानित किया गया है राष्ट्रीय पुरस्कार से। तो सबसे पहला क्या है हमारा सूडा को, आइए पहले देखते हैं क्यों दिया गया है। For better performance in DAY National Urban Livelihood Mission, Deendayal Upadhyay Antyodaya Yojana DAY National Urban Livelihood Mission के बेहतर क्रियान्वयन के लिए हमें दिया गया है ये अवार्ड। और किस नाम से ये अवार्ड्स दिए गए हैं? ये पूरे जो अवार्ड्स हैं ये स्पार्क अवार्ड्स 2023-24 के नाम से इस साल दिए गए हैं, है ना, जिसमें छत्तीसगढ़ को ओवरऑल कौन सा रैंक मिला है? सबसे पहली बात थर्ड रैंक। और छत्तीसगढ़ के ये ओवरऑल थर्ड रैंक किसे दिया गया है? जो हमारा सूडा है, स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, है ना, या फिर आपका आ, राज्य नगरीय विकास प्राधिकरण सूडा को दिया गया है, ठीक है। ये कौन सा है पहला पुरस्कार? ओवरऑल छत्तीसगढ़ को थर्ड। दूसरा जो है हमारा ये मिला है आपके बिलासपुर नगर निगम को या फिर बिलासपुर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को। ऑल ओवर इंडिया में फर्स्ट रैंक इसने हासिल किया है। राष्ट्रीय शहरी राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के क्रियान्वयन या फिर उसके क्रियान्वयन के लिए बिलासपुर को 10 लाख तक की जनसंख्या up to 10 lakh population category में ऑल ओवर इंडिया में फर्स्ट रैंक हासिल हुआ है। एक एक बात इंपॉर्टेंट है, कौन सा रैंक हासिल हुआ है, कौन सी कैटेगरी में हासिल हुआ है और किसको हासिल हुआ है। तो ओवरऑल छत्तीसगढ़ को कौन सा रैंक हासिल हुआ है? थर्ड रैंक हासिल हुआ है। छत्तीसगढ़ के बिहाफ में ये किसे मिला है? तो स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी या फिर सूडा को, है ना। और सूडा को हिंदी में क्या बोलते हैं हम? राज्य नगरीय विकास प्राधिकरण, ठीक है। इसके बाद में जो बिलासपुर नगर निगम है या फिर बिलासपुर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, इसे ऑल ओवर इंडिया में फर्स्ट रैंक दिया गया है। कौन सी कैटेगरी में? Up to 10 lakh population category में, यानी कि 10 लाख तक की जनसंख्या वाली क्राइटेरिया में इसे फर्स्ट रैंक दिया गया है। दूसरा जो है ये आपका रायगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, यानी कि रायगढ़ नगर निगम है, जिसे पूरे इंडिया में फर्स्ट रैंक दिया है, लेकिन कौन से कैटेगरी में? Up to 3 lakh population, यानी कि 3 लाख तक की जनसंख्या की कैटेगरी में रायगढ़ को क्या दिया गया है? फर्स्ट प्राइज मिला है पूरे के पूरे भारत में। तीसरा जो हमें पुरस्कार मिला है या फिर कहा जाए चौथा जो पुरस्कार है वो है भाटापारा म्युनिसिपल काउंसिल को, यानी कि भाटापारा नगरी भाटापारा नगर पालिका परिषद को दिया गया है। और ये दिया गया है आपका अप टू 1 लाख पॉपुलेशन की कैटेगरी में फर्स्ट रैंक हासिल किया है। यानी कि बिलासपुर ने, रायगढ़ ने और भाटापारा ने, भाटापारा ने क्या किया है? फर्स्ट रैंक हासिल किया है ऑल ओवर इंडिया में अपनी अपनी कैटेगरीज में। बिलासपुर ने 10 लाख तक की जनसंख्या के लिए, रायगढ़ ने 3 लाख तक की जनसंख्या के लिए और भाटापारा ने 1 लाख तक की जनसंख्या वाले कैटेगरी में फर्स्ट रैंक पाया है। वहीं जो आपका चांपा का क्या है, नगर पालिका परिषद है या फिर चांपा म्युनिसिपल काउंसिल है, इसने सेकंड रैंक हासिल किया है। ये एकमात्र क्या है आपका सेकंड रैंक हासिल करने वाला नगरीय निकाय है जिसने अप टू 50,000 पॉपुलेशन कैटेगरी यानी कि 50,000 तक की जनसंख्या वाली कैटेगरी में दूसरा स्थान हासिल किया है। तो अगर हम बात करें किसकी, टोटल हमें कितने अवार्ड्स मिले हैं, तो टोटल अवार्ड्स जो हमें दिए गए हैं वो कितने दिए गए हैं या फिर छत्तीसगढ़ को दिए गए हैं कितने, 5 टोटल अवार्ड्स।
पहला अगर हम बात करें ओवरऑल छत्तीसगढ़ को कौन सा रैंक मिला? Third rank all over India, और इसको सूडा ने क्या किया, दिया है। दूसरा अगर हम फर्स्ट रैंक की बात करें, फर्स्ट रैंक इन इंडिया, तो किनको किनको मिला है फर्स्ट रैंक इन इंडिया? पहला मिला बिलासपुर को, बिलासपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन या फिर नगर निगम को। कितने में? अप टू 10 लाख पॉपुलेशन की कैटेगरी में। दूसरा हमें मिला कौन, किसे? रायगढ़ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन यानी कि नगर निगम, और ये किसमें मिला? Up to 3 lakh population category में। इसके बाद में तीसरा मिला किसे? भाटापारा म्यूनिसिपल काउंसिल, और इसे कितना में मिला? अप टू 1 लाख पॉपुलेशन। फिर हमारे पास में एक हमें दूसरा रैंक भी मिला, सेकंड रैंक इन इंडिया, और ये किसे मिला? चांपा म्यूनिसिपल काउंसिल यानी कि नगर पालिका परिषद को, और ये कौन से में मिला? अप टू 50,000, 50,000 तक की जनसंख्या में। तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा क्या है, महत्वपूर्ण डेटा हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। दूसरा है जो हमारा SECL है, South East Coalfield Limited, South Eastern Coalfields Limited, इसे क्या दिया गया है? गोल्डन रेनबो अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कहां सम्मानित किया गया है? 24वें Jio Minetech symposium for excellence में, जो कहां आयोजित कराई गई थी? भुवनेश्वर में।
और साथ ही जो हमारे प्रेम सागर मिश्रा जी हैं, जो हमारे एसईसीएल बिलासपुर के क्या हैं, सीईओ हैं, इन्हें क्या दिया है, बेस्ट सीईओ का अवार्ड भी दिया गया है। क्यों भाई ये गोल्डन रेनबो अवार्ड दिया गया है? SECL received the award for maintaining mission mode in coal exploration with a record 25 million tons coal production last year in 2022-23 and a 20 million tons coal production in 2023 और 24। 25 मिलियन टन 2022-23 में और 20 मिलियन टन 2023-24 में उत्पादन करने के लिए और एक मिशन मोड को मेंटेन करने के लिए एसईसीएल को 24वें जियो माइनटेक सिंपोजियम में गोल्डन रेनबो अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो कि भुवनेश्वर में हुआ था। साथ ही प्रेम सागर मिश्रा जो हैं उन्हें बेस्ट सीईओ का भी अवार्ड दिया गया है। अगला देखते हैं हमारे पास में जो सेक्शन है वो सेक्शन है हमारा स्पोर्ट्स का सेक्शन, और इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले किसकी, सिक्सटी सेवेंथ नेशनल स्कूल गेम्स, यानी कि सड़सठवें राष्ट्रीय शालेय खेल प्रतियोगिता, स्कूल खेल प्रतियोगिता की, जो आयोजित कराया गया था कहाँ, बिरसा मुंडा स्टेडियम जो कि रांची में है। छत्तीसगढ़ अंडर 14 कबड्डी की टीम ने इसमें क्या जीता था, स्वर्ण पदक जीता था। हालांकि ये जो फैक्ट है ये आपका जनवरी 2024 से है, जनवरी 2024 से। अभी ये वापस घूम करके इसलिए हमारे पास आया है क्योंकि ये जो 14 अंडर 14 कबड्डी टीम जो स्वर्ण पदक जीती थी छत्तीसगढ़ की, उसके प्रत्येक खिलाड़ी को छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इक्कीस इक्कीस हजार रुपए दे करके क्या किया जा रहा है, उनका प्रोत्साहन किया जा रहा है। दूसरा जो हमारे पास में है वो Commonwealth fencing championship, very important, बेहद इंपॉर्टेंट। जो कॉमनवेल्थ का फेंसिंग चैंपियनशिप था जिसे क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड में आयोजित कराया गया हाल ही में, उसमें इंडियन जो विमेंस टीम है, है ना, उसने क्या जीता है, सिल्वर मेडल जीता है, रजत पदक यहां पर जीता है। अब ये जो विमेंस टीम थी 5 सदस्यीय, इसमें 2 हमारे छत्तीसगढ़ से हैं। पहली है रीबा बैनी जो कि रायपुर से हैं, दूसरी है रूपाली साहू जो हमारे बिलासपुर से हैं। इसलिए ये हमारे लिए बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। कॉमनवेल्थ गेम्स में फेंसिंग चैंपियनशिप में इंडियन विमेंस टीम ने रजत पदक जीता है, जिसमें से 2 हमारे छत्तीसगढ़ से हैं, रीबा बैनी और रूपाली साहू, जिसमें से रीबा बैनी ने एक तरफा सिंगल हैंडेडली 25 पॉइंट्स बना करके क्या कर लिया था, बहुत एक लीड दे दी थी हमारी टीम को।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तीसरा जो हमारे पास स्पोर्ट है वो है sub junior national para athletics. Sub junior national para athletics कहां पर आयोजित कराई गई है? हाल ही में बेंगलुरु कर्नाटक में इसका आयोजन कराया गया है। 18 से लेकर के 21 जुलाई तक कराया गया है। किसके द्वारा कराया गया है? तो para athletics association of India द्वारा कराया गया है। छत्तीसगढ़ ने इसमें दो गोल्ड, एक सिल्वर और तीन ब्रोंज जीते हैं, यानी कि टू वन थ्री ये हमारा मेडल टैली रहा। कुल मिलाकर के छत्तीसगढ़ ने कितने जीत लिए हैं? छह मेडल्स जीते हैं, दो गोल्ड, एक सिल्वर और तीन ब्रोंज मेडल जीता है हमने। किसमें किसमें हमने जीता है? सुखदेव नामक जो हमारे पैरा एथलीट हैं उन्होंने 100 मीटर और 400 मीटर की जो रेसेस हुई हैं उसमें गोल्ड मेडल जीता है। सिल्वर मेडल जीतने वाली हमारी यशोदा राजवाड़े हैं, जिन्होंने लॉन्ग जंप में क्या किया है, सिल्वर मेडल जीता है। और यही यशोदा राजवाड़े हैं जिन्होंने 100 मीटर रेस में भी क्या जीता है, ब्रोंज मेडल जीता है। साथ में नोशनल कुमार है हमारे, जिन्होंने क्या 1500 मीटर की रेस में ब्रोंज मेडल जीता है। और उदय निषाद है जिन्होंने लॉन्ग जंप में क्या जीता है, ब्रोंज मेडल हमारे जीता है और हमारे छत्तीसगढ़ का गौरव बढ़ाया है, सम्मान बढ़ाया है। आगे चलते हैं, कुछ विविध तथ्य हम देख लेते हैं। सबसे पहला है यूथ टूरिज्म क्लब। अब ये छत्तीसगढ़ के पर्यटन विभाग द्वारा, भारत के पर्यटन विभाग द्वारा, माफ कीजिएगा, भारत के पर्यटन विभाग द्वारा छत्तीसगढ़ में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक नवाचार किया गया है। और ये नवाचार किस रूप में किया जा रहा है? यूथ टूरिज्म क्लब के माध्यम से, है ना। पर, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए स्कूल और कॉलेजेस के छात्रों को क्लबों में शामिल किया जाएगा। 25-25 स्टूडेंट्स के 25-25 स्टूडेंट्स का एक क्लब बनाया जाएगा। पूरे छत्तीसगढ़ में 25-25 स्टूडेंट्स का एक क्लब बनाया जाएगा, जिसमें स्कूली छात्रों के साथ-साथ कॉलेज के भी छात्र होंगे। इनको जो भी आसपास में आपके टूरिस्ट स्पॉट्स होंगे इनके स्कूल्स के आसपास में या फिर कॉलेज के आसपास में, उन जगहों पर जा करके वहां को ऑब्जर्व करके, वहां की फोटोज वीडियोस लेकर के, वहां पर एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज करके उन जो टूरिस्ट स्पॉट्स हैं उनको पूरी दुनिया के सामने, नजरों के सामने ला करके पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया है, यूथ टूरिज्म क्लब्स का निर्माण कराया जा रहा है। और ये जो कराया जा रहा है ये किसके माध्यम से होगा? Ministry of tourism government of India का जो स्कीम चल रहा है देखो अपना देश कैंपेन, देखो अपना देश कैंपेन के अंदर में ये क्या किया जा रहा है, ये यूथ क्लब्स को बनाया जा रहा है। 79 clubs have been made with 25 students each. अभी तक वर्तमान में उन्यासी क्लब्स बनाए जा चुके हैं जिसमें 25 विद्यार्थी हैं। इनमें महीने में दो गतिविधियां शामिल हैं। पहला पर्यटन, पर्यटक पर्यटन स्थल का अवलोकन और दूसरा क्या, स्कूल कॉलेजों में अनुभव के आधार पर विभिन्न गतिविधियां। मतलब पूरे महीने में दो प्रकार की आपकी एक्टिविटीज ये टूरिज्म से संबंधित स्कूली छात्रों और कॉलेज के छात्रों को करना है। पहला तो उन्हें प्रत्यक्ष रूप से फिजिकली प्रेजेंट होकर के जो टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, है ना, चाहे वो कल्चरल हो, चाहे नेचुरल हो, इकोनॉमिकल हो, सोशल हो, जिस भी प्रकार के टूरिस्ट स्पॉट्स हैं वहां पर प्रेजेंट होकर के क्या करना है, उनको ऑब्जर्व करना है कि वहां पर क्या है क्या नहीं है, किस प्रकार से वहां पर बढ़ावा दिया जा सकता है। और दूसरी एक्टिविटी उसी महीने में उनको करनी है अपने स्कूल्स और कॉलेजेस में, चाहे वो डिबेट कंपटीशन के माध्यम से हो, चाहे पेंटिंग कंपटीशन के माध्यम से हो, चाहे रंगोली कंपटीशन के माध्यम से हो, चाहे वो एक यूथ पार्लियामेंट में मुद्दा उठाने के माध्यम से हो। तो यूथ ये क्लब्स क्या करेंगी, पर्यटन स्थल को ऑब्जर्व करेंगी, उसके बाद में उसके एक्टिविटीज के माध्यम से अपने कॉलेज के स्टूडेंट्स, अपने स्कूल के स्टूडेंट्स में जागरूकता फैलाएंगी और उनसे अनुरोध करेंगे कि वो जा करके पूरे आप आसपास में भी क्या करें, टूरिज्म के जो आपका टूरिज्म का पूरा का पूरा एक क्या है <clears throat> प्रोत्साहन का, टूरिज्म को प्रोत्साहित करने के लिए जागरूक करेंगे अपने आसपास के लोगों को। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारा मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम। ये भी आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। क्या है ये? छत्तीसगढ़ के 55 लाख स्कूली विद्यार्थियों, अब ये स्पेसिफिकली किनके लिए है? स्कूली विद्यार्थियों के लिए कार्यक्रम है जिसमें उन्हें विभिन्न आपदाओं और आपदाओं के समय प्रतिक्रिया के साथ साथ आत्मसुरक्षा और आत्मसुरक्षा और बचाव के बारे में पढ़ाया जाएगा। यानी कि स्कूली छात्रों को डिजास्टर मैनेजमेंट के साथ में डिजास्टर्स के बारे में बताएंगे, डिजास्टर्स के टाइम पे उनका इमरजेंसी जो रिस्पॉन्स सिस्टम होगा वो कैसा होगा उनके बारे में सिखाएंगे, अपने अपनी सुरक्षा के साथ साथ दूसरों की सुरक्षा कैसे की जा सकती है आपदाओं के समय में, ये सभी सिखाने के लिए मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। और ये किस फॉर्म में है? सिक्योर सैटरडे या फिर सुरक्षित सुरक्षित शनिवार के रूप में आप लोगों को ये कार्यक्रम देखने मिलेगा, जिसमें प्रत्येक शनिवार के दिन विभिन्न नए नए टॉपिक्स, नए नए विषयों पर क्या हुआ होगा, लेक्चर्स दिए जाएंगे, थ्योरी सिखाई जाएंगी और प्रैक्टिकल भी कराए जाएंगे। ये छत्तीसगढ़ के शाला में या फिर स्कूली विद्यार्थियों को बहुत स्मार्ट बनाने का एक क्या है, अप्रोच है। Programme is being praised all over the nation. पूरे भारत में इस प्रोग्राम की क्या हो रही है, सराहना हो रही है। बहुत सारे जो राज्य हैं उन्होंने अपने विशेषज्ञों की टीमों को छत्तीसगढ़ भेजा है ताकि इस कार्यक्रम से सीख लेकर के वो अपने स्कूलों में भी क्या लगा सकें, इस प्रकार के कार्यक्रम को शुरुआत किया जा सके, है ना। Programme of secure Saturday has been envisioned by All India Disaster Mitigation Institute along with UNICEF and Chhattisgarh government. ये जो सुरक्षित शनिवार का कार्यक्रम है ये All India Disaster Mitigation Institute, UNICEF और छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट तीनों की एक मिलीजुली क्या है, एक विजन है, है ना। और इसमें कैसा हो रहा है, जो भी स्कूल्स इसमें शामिल किए गए हैं पूरे छत्तीसगढ़ के, उन सभी से सबसे पहले जानकारी के लिए क्या मांगे गए हैं, 21 बेस लाइन पॉइंट्स पर आधारित जानकारी मांगी गई है, जिसके अंदर 100 सब बेस लाइंस हैं। मतलब क्या है, आपके स्कूल में फर्स्ट एड किट्स हैं या नहीं, आपके स्कूल में सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स हैं या नहीं, आपके स्कूल में फायर एक्सटिंग्विशर्स हैं या नहीं, आपके स्कूल में सुरक्षा संबंधित अन्य और चीजें हैं कि नहीं, आपके स्कूल्स में प्राकृतिक, अ, जो आपका, अ, रहवास है वो है कि नहीं, यानी कि केवल कंक्रीट के जंगलों के बीच में तो आपने नहीं बना दिया, स्कूल्स में आपके, अ, प्लांटेशन होता है कि नहीं, इस प्रकार के पूरा सवाल सबसे पहले स्कूलों से पूछे गए। इसके बाद में 300 टीमें बनाई गई है और पूरे छत्तीसगढ़ में डेटा कलेक्ट करने के लिए इन्हें भेज दिया गया। 100 हेड मास्टर्स जो थे स्कूल के, उनसे एक थॉरो इंटरव्यू लिया गया। मतलब ये 100 ऐसे हेड मास्टर्स जो 10 मुख्य प्रकार की जो आपदाएं छत्तीसगढ़ में होती हैं, उन आपदाओं से प्रभावित जो क्षेत्र हैं वहां के स्कूलों के हेड मास्टर्स हैं ये 100, और इनसे थॉरो क्या लिया गया है, इंटरव्यू इनका लिया गया है कि आपदा के समय में जन सामान्य क्या करता है, जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, जो शिक्षक होते हैं वो क्या करते हैं, ये सारी चीजें करके इन्होंने क्या बनाया, एक फ्रेमवर्क तैयार किया है। किसका?
सुरक्षित शनिवार का, है ना। इसमें और क्या हुआ है, कुल मिलाकर के ये सब करने के बाद में 100 हेड हेड मास्टर्स का इंटरव्यू लेने के बाद में, 300 टीमों को पूरे छत्तीसगढ़ में डेटा कलेक्शन के बाद में, सारे स्कूलों से इंफॉर्मेशन लेने के बाद में इन्होंने 44 टॉपिक्स डिसाइड किए हैं। 44 क्या टॉपिक्स इन्होंने डिसाइड किया है, जिसमें अर्थक्वेक यानी कि भूकंप के साथ साथ और प्राकृतिक आपदाएं शामिल हैं, सुपरस्टिशन यानी कि अंधविश्वास और बैड टच जैसे आपके क्या हैं टॉपिक्स शामिल हैं। मतलब हमारे बच्चों के लिए सर्वांगीण विकास के लिए हर तरीके से उनको चीजों को समझ में आए, इसके लिए इन्होंने कितने टॉपिक्स डिसाइड किया, 44 टॉपिक्स डिसाइड किए हैं। कुल मिलाकर के पूरे छत्तीसगढ़ में 300 टीचर्स को क्या बना दिया गया है, मास्टर ट्रेनर्स बनाया गया है। और ये 300 टीचर्स को काम दिया गया है छत्तीसगढ़ के सड़सठ हजार, सिक्सटी सेवन थाउजेंड टीचर्स को ट्रेन करने का। और ये जो सड़सठ हजार क्या है टीचर्स होंगे, ये कुल मिलाकर के आगे 55 लाख स्टूडेंट्स को क्या करेंगे, ट्रेन करेंगे। किसमें, सुरक्षित शनिवार के कार्यक्रम में 44 टॉपिक्स के ऊपर जो आपदा से संबंधित है। कैसे आपदा, प्राकृतिक आपदा भी है, सामाजिक आपदा भी है, यानी कि social disaster, superstition is a social disaster, सामाजिक आपदा है अंधविश्वास, है ना। बैड टच एक क्या है, सामाजिक आपदा है, सोशल आपका क्या है, डिजास्टर है। इन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी हमारे बच्चों को। साथ में उन्हें यह भी सिखाया जाएगा कि खुद को कैसे सुरक्षित रखना है, दूसरों को कैसे सुरक्षित रखना है और डिजास्टर के समय उनका रिस्पॉन्स कैसा होना चाहिए। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ का एक बहुत ही जबरदस्त क्या है प्रोग्राम है, जिसका नाम है क्या, मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम, है ना, जिसकी सराहना पूरे पूरे देश में हो रही है। Monthly schedules for topics have been prepared according to weather patterns and disaster associated along with certain common topics. मतलब ये जो शनिवार का कॉन्सेप्ट है, सुरक्षित शनिवार का, हर शनिवार को नए विषयों पर बच्चों को ट्रेन तो किया ही जाएगा, साथ ही पूरे साल को मौसम के अकॉर्डिंग हर महीने के टॉपिक्स क्या कर दिए गए हैं, डिसाइड कर दिए गए हैं। जैसे जो जनवरी है।
जनवरी में क्या, मधुमक्खी के काटने की जानकारी, जलवायु परिवर्तन का प्रभाव और उसके उपाय, शीतलहर के खतरे के बचाव के उपाय, रिसाइकलिंग व कचरा कम करना। जनवरी के शनिवारों में बच्चे इसके बारे में सीखेंगे। फरवरी में क्या है, बिजली से घात, जल जमाव से परेशानियां, बोरिंग के गड्ढे से घटनाएं, कुपोषण से परेशानियां व समाधान, हाथ धुलाई के फायदे, खुले में शौच के खतरे, मल का सुरक्षित निपटान, बाल अधिकार, बाल विवाह और बाल यौन दुर्व्यवहार से संरक्षण के उपाय। इन सभी के बारे में बच्चे कब पढ़ेंगे? फरवरी में पढ़ेंगे। इतना इतना इन्होंने क्या किया है, माइन्यूटली ऑब्जर्व करके इस कार्यक्रम को बनाया है, जो बिल्कुल सराहनीय है, सराहना का पात्र बिल्कुल है ये, है ना। अब मार्च में इन्होंने किसके बारे में सिखा दिया, आगजनी से बचाव के खतरे की जानकारी, क्योंकि पता है अप्रैल मई में जब गर्मी बहुत ज्यादा अपने चरम पर होगी तब आगजनी की घटनाएं होंगी, तो उससे बचाव व खतरे की जानकारी। पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण व उसके उपाय, चक्रवाती तूफान आंधी के खतरे बचाव व सावधानी। अप्रैल में सीखेंगे शुद्ध पानी के खतरे बचाव व उपाय, हाथ धोने के सही तरीके, लू से बचाओ, लू से बचाओ, जल संरक्षण व फाइलेरिया से बचाओ। मई में सीखेंगे ऊर्जा संरक्षण, सफाई, सड़क सुरक्षा, स्कूल बसों व वाहनों की सुरक्षा, एनीमिया के लक्षण, कारण, उपचार व रोकथाम की जानकारी। तब आपका पूरा डिटेल इंग्लिश में भी है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जून, जुलाई, अगस्त में बच्चे क्या-क्या पढ़ेंगे, सितंबर में बच्चे क्या पढ़ेंगे, नाव दुर्घटना व पानी में डूबने से बचाव, बाल यौन दुर्व्यवहार के संरक्षण के लिए कर्मचारियों का चयन, बाल संरक्षण को लेकर शाला की भूमिका, पॉस्को ई बॉक्स की जानकारी, है ना। अक्टूबर नवंबर में बच्चे क्या सीखेंगे, ये सभी चीजें छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत है। मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और फाइनली आकार।
तो आकार क्या है? आकार छत्तीसगढ़ शासन के संस्कृति विभाग द्वारा वार्षिक प्रशिक्षण कार्यक्रम, यानी कि it is a training programme by cultural department of Chhattisgarh. It is an yearly training programme by Chhattisgarh cultural department. पहली बार वर्षा ऋतु में 20 जुलाई से 5 अगस्त तक इसे क्या किया जा रहा है, आयोजित कराया जा रहा है। कुल 22 कलाओं का प्रशिक्षण इसमें दिया जाएगा। पहली बार भरथरी एवं बस्तर लोक नृत्य, ककसार, गौर एवं अन्य आदिवासी नृत्य शैलियों में प्रशिक्षण दिया जाएगा। मतलब जो आकार है ये वार्षिक आपका क्या है, प्रशिक्षण कार्यक्रम है, जिसमें इस साल कुल मिलाकर के 22 विधाओं या फिर 22 कलाओं का प्रशिक्षण दिया जाएगा। और पहली बार भरथरी के साथ साथ बस्तर के जो लोक नृत्य होते हैं जैसे ककसार, गौर एवं अन्य आदिवासी नृत्य शैलियां, इन सभी का क्या दिया जाएगा, प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो आप लोगों से भूले भटके एक आध दो महीने आगे तक ये पूछा जा सकता है, व्हाट डज आकार मीन, या फिर आकार का, आकार से आप क्या समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ से ये सीधा हो जाएगा वार्षिक क्या है, ये एक प्रशिक्षण कार्यक्रम है। तो जुलाई के तीसरे हफ्ते में जो भी हमारे लिए राजकीय स्तर पर समसामयिकियां थी उन्हें हमने आज डील कर लिया है। कल हम इस पर बेस करके आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे क्या, बहुविकल्पीय प्रश्न या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तब तक हमारे चैनल पे बने रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।